अकाउंट को
तो बस सपा ये सामने है फाउंडेशन में उसका फ्रीक्वेंसी कैच किया उसने।
तो क्या इसे भी रिवर्स करानी पड़ेगी?
ये अपने इसमें बज रहा है क्या?
यहाँ अमन, अर्पिता, हिमांशु,
क्या कर रहा तू बस सपा?
प्रिया, क्लियर है, आगे चलते हैं। अब
ओके,
ओके, इसको क्रेडिट किया
ऑन कर दिया तूने यूट्यूब पे?
नहीं अभी।
किया ना?
तो डेबिट कर देना चाहिए। कितने रुपए से डेबिट करवा दूं?
ये काय की आवाज आ रही है?
दो रुपए से डेबिट करवा दो और क्या। मैंने कहा ठीक है, लो भाई इसका भी हो गया।
यूट्यूब पे स्टॉप कर देना यार।
अगला अकाउंट है share allotment account is to be debited by rupees five. Share allotment account पांच रुपए से डेबिट, इसके रिवर्सल, इसका रिवर्सल करवाने की आवश्यकता है क्या मुझे इसका रिवर्सल
एक काम कर, ऑक्स केबल किधर है? हाँ,
जवाब दे सकते
माइक चेक,
टाइप कर दो। क्या बेटे मुझे इसकी रिवर्सल करवानी है? प्राची ने कहा प्राची बेटे नहीं, ध्यान से देखो, आपने शेयर अलॉटमेंट अकाउंट को यहां पर डेबिट करवाया, यहां पर आपने शेयर अलॉटमेंट अकाउंट को क्रेडिट करवाया, तो क्या का डेबिट और उसका रिवर्सल यानी क्रेडिट दोनों हैं।
हाँ
प्राची बेटे ध्यान से देखें, क्या आपको ऐसा नहीं लगा?
माइक चेक चेक चेक।
चालू।
क्या कर रहा था तू? क्या है वो? क्या था वो? Okay guys, welcome back. On कर दिया अभी। ओके ठीक है, आपको आवाज आ रही है लाइव स्ट्रीमिंग गाइस? हाँ हाँ, पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा था, but we have solve the problem. समझ नहीं आ रहा था ऐसी आवाज क्यों आ रही। आ रही आवाज अभी? अभी ओके है? All okay, all okay, clear है, क्लियर है, एवरीबॉडी क्लियर है? So now, uh, it's time to start something about, uh, EIS. अभी EIS को पढ़ लेते हैं, I mean SM को पढ़ते हैं। Uh, इसको सब लोग तक इंफॉर्मेशन पहुंचा देंगे एक बार। मैं इसको टेलीग्राम तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाता हूं, इसकी लिंक मैंने डाल दी है, आप सभी लोग अच्छे से पढ़े। Let's start guys, welcome back. So guys अभी, uh, स्टार्ट करते हैं ई एस एम का, uh, वो टॉपिक। एक नया चैप्टर के साथ में हम लोग एस एम की शुरुआत करेंगे। ओके, ये एस एम रॉक्स मेरे पास है और चैप्टर 5 की शुरुआत करेंगे। चैप्टर 4 हमने ऑलरेडी खत्म किया था। If you remember, chapter 4 हमने खत्म किया था। Now it's time to start chapter 5 of SM. Let's do it. आप सभी लोगों को मेरा कहना है, चैप्टर 5 जो है ना, उसमें सिर्फ 3 ही बच्चे होते हैं। चैप्टर 5 के अंदर अगर मैं देखता हूं तो इस पूरे चैप्टर में केवल 3 ही बच्चे होंगे। There are only 3 babies in this chapter और चैप्टर खत्म हो जाता है। ये चैप्टर 5 का मास्टर चार्ट मैं आपको दिखा रहा हूं, रॉक्स मेरी किताब का नाम है। उससे बड़ी ही बेहतरीन किताब बनाई है ई एस और एस एम रॉक्स की। कई लोग जो है, in fact all India rank 1 boy है, उन्होंने भी रॉक्स ही पढ़ा था। She said कि उन्होंने रॉक्स को 8 से 9 बार पढ़ा था। एक्चुअली रॉक्स की किताब जो ऐसी किताब है जहां पे मेन मॉडल को हमने कंसाइज कर दिया है, पॉइंट्स भी रखे हैं, हेडिंग्स भी रखी है, मेमोरी टेक्निक्स भी लिखी है, एग्जामिनेशन में कैसा पूछते वो भी लिखा है, पर बहुत कंसाइज किया है, जो फालतू का डेटा सब हटा दिया। बिकॉज मेन मॉडल जो हमारी ई एस एस एम की वो 600 किताब की है और ये हमने 130-40 पन्नों में समेट कर दिया है, जहां पे आप देख सकते हो वही लिखा है, इसको बोलते हैं क्रिस्प, एकदम वही लिखा है जो होना चाहिए। इसलिए काफी लोग इसको रेफर करते हैं और एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर लेकर आते हैं, इंक्लूडिंग ऑल इंडिया रैंक 1 और रैंक 12। आप उनका इंटरव्यू देखिए तो आपको समझ आएगा, उन्होंने भी ई एस रॉक्स और एस एम रॉक्स इन किताब का इस्तेमाल किया। अगर आपको लगता है कोई किताब चाहिए तो आप जरूर इसको वेबसाइट पर जाके swapnilpatni डॉट कॉम से परचेस कर सकते हैं, जहां से आपको बहुत ज्यादा फायदा हो सकता है। आगे बढ़ेंगे और अगर यहां पे हम लोग चैप्टर 5 की बात करते हैं, the entire chapter, entire chapter is broken down into 3 parts. एक बेस्ट कॉस्ट, एक माइकल पोर्टर, एक पोर्टर्स 5 फोर्सेस। प्लीज याद रखिए, we are on chapter number 5 of S M. दोस्तों सबसे पहले पढ़ते हैं बेस्ट कॉस्ट, यानी कि दोस्तों ये चैप्टर कहता है अगर आपको अगर कॉस्ट कम करना है तो दो तरीके होते हैं। अगर किसी को भी सस्ता देकर अट्रैक्ट करना है तो दो तरीके होते हैं। एक तो रेट ही कम करवा दो, एक तो डिस्काउंट ही दे दो, या फिर एक काम करो डिस्काउंट मत दो, प्राइस उतनी ही रखो पर उतनी प्राइस में ज्यादा क्वांटिटी दे दो, उतनी ही प्राइस में कुछ एक दो फीचर एडिशनल दे दो। समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? अब मैं आपको कह रहा हूं, जैसे एग्जाम्पल कभी-कभी लिखा होता है, अ, आप लेज लेते हो या कभी आपने कोई सोप लिया होगा, वहां पे लिखते हैं एक्स्ट्रा, 30% एक्स्ट्रा, यानी कि लोग क्या करते हैं, प्राइस पहले भी 10 थी अभी भी 10 है, पहले 10 रुपए में 100 ग्राम आ रहा था, अब 10 रुपए में 130 ग्राम आएगा। यानी कि उन्होंने क्या किया, प्राइस सेम रखी और उसमें ज्यादा क्वांटिटी दी। ऐसा कई बार होता है, आप जब होटल्स में जाते हो और आप बार्गेनिंग करते हो तो बोलते हैं होटल का रूम का किराया कम नहीं होगा, पर हम आपको इसके साथ में ब्रेकफास्ट फ्री दे देंगे, इसके साथ में डिनर फ्री दे देंगे। उसको कहते हैं ये वाला तरीका, same cost with better features. पर ऐसा कई बार होता है दोस्तों, ये लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट प्राइस ही कम कर देते हैं, 30% ऑफ, 50% ऑफ, 70% ऑफ, ये रिड्यूस कॉस्ट है। अक्सर अगर आप ओयो की वेबसाइट पर जाओगे तो आपको हमेशा दिखोगे ये कमरा तो बहुत महँगा था, कट तीस परसेंट ऑफ। आप अमेजॉन पे जाओ आपको ये हमेशा दिखेगा। पर अगर आप कोई चिप्स खरीद रहे हो, कोई बिस्कुट ले रहे हो, कोई सोप ले रहे हो, या मान लीजिए आप कोई बिस्किट का पैकेट ले रहे हो, या फिर आप लेस परचेस कर रहे हो, तो वहाँ पे आपको same feature with additional quantity और क्वालिटी आ सकता है। रिड्यूस कॉस्ट के एग्जांपल मेरे सामने ओला दिख रहा है मुझे। अमेजॉन पे लगातार आपने देखा होगा, आपने वो एक वेबसाइट देखी जिसका नाम है मिंत्रा, आपने देखा होगा हमेशा डिस्काउंट चलता है। ये सब रिड्यूस कॉस्ट के एग्जाम्पल है। इसी के साथ में हमारा बेस्ट कॉस्ट खत्म हुआ। ये चैप्टर में तीन ही बच्चे हैं, एक बेस्ट कॉस्ट, एक माइकल पोर्टर और एक Michael Porter's five forces. Everybody please concentrate, everybody please concentrate now. अभी हम लोग बात कर रहे हैं माइकल पोर्टर की जेनरिक स्ट्रैटेजी। माइकल पोर्टर की, माइकल पोर्टर आप जानते हो कि एक, एक ऐसा इंसान है जो मैं आपको जिसकी शक्ल दिखाना चाहता हूँ। माइकल पोर्टर, हम्म, माइकल पोर्टर, यहां पे मैं कुछ लिखता हूं, Michael Porter's generic strategy, generic strategy. ध्यान से देखना है, ये इसलिए आप इस इमेज को देख के काफी कुछ समझ जाओगे, इसलिए ये इमेज दिखाना मेरे लिए बहुत जरूरी है। मैं आपको कुछ इस इमेज से समझाना चाहता हूं जो देखने के बाद तुरंत ही आपको समझ आएगी। एक सुंदर सी इमेज आपके सामने इस समय स्क्रीन पर, जिसका नाम है माइकल पोर्टर की generic strategy. Please concentrate now. दोस्तों, माइकल पोर्टर की इंसान है जिनका मानना है कोई भी धंधे में कभी कस्टमर को अट्रैक्ट करने होते हैं ना, उसके दो तरीके होते हैं। एक तो सस्ता देके अट्रैक्ट करो और दूसरी बात सस्ता मत करो, आप चाहे तो महँगा चार्ज कर सकते हो पर कुछ अलग देके करो, कुछ डिफरेंशिएशन, कुछ तो अलग होना चाहिए ताकि लोग आपके ऊपर फिदा होना चाहिए। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल लेकर आता हूं। आपसे मेरा एक सवाल है, आप मुझे बताइए ये कॉस्ट है या डिफरेंशिएशन है? जो लोग सस्ता करके अट्रैक्ट करते हैं हम लोग उनको कॉस्ट कहते हैं, और जो लोग सस्ता करके अट्रैक्ट नहीं करते, जो कुछ भले ही महँगा रखते हैं पर कुछ अलग देते हैं, उसको डिफरेंशिएशन कहते हैं। मेरे पास अनेक एग्जाम्पल है, इतने एग्जाम्पल है, you will be crazy about it. Now सबसे पहले नंबर वन एग्जाम्पल बात करता हूं, आप मुझे बताइए आपसे मेरा प्रश्न है, बताओ ये लोग कैसे अट्रैक्ट करते हैं चाइना के फोन्स? चाइना के फोन लोगों को अलग देकर नहीं, सस्ता देकर अट्रैक्ट करते हैं। और मैं एप्पल फोन की बात करता हूं, they are not giving you सस्ता, but they are giving you something different. You are ready to pay more also, but still you are able to attract, you are attracted to those because वो आपको कुछ तो अलग देते हैं। और जब कोई कंपनी अलग देकर लोगों को अट्रैक्ट करने में कामयाब हो जाती है ना, उसको कहते हैं differentiation. It means they follow differentiation strategy. क्या फॉलो कर रहे हैं? डिफरेंशिएशन। याद रखना, कॉस्ट एंड डिफरेंशिएशन दोनों का डिफरेंस क्या है? कौन से लोग होते हैं जो सस्ता देके अट्रैक्ट करते हैं? कॉस्ट लीडरशिप। कौन से लोग हैं जो अलग देके अट्रैक्ट करते हैं? डिफरेंशिएशन। चलो नाइकी शूज की बात करते हैं। नाइकी शूज आपने देखा होगा, it's very costly. They are not attracting customer by reducing cost, but they are attracting customer by giving something different. क्या क्वालिटी होती है उसको कहते हैं डिफरेंशिएशन। पूना में एक रेस्टोरेंट है जहां पे मिलता है आपको साउथ इंडियन खाना, नाम है वैशाली, और वहां की इडली मिलती है 95 रुपीज में। They are not attracting customer by reducing cost, they are attracting customer by giving different kind of sambar, different kind of vada sambar, different kind of idli, vada, dosa. आपको ऐसे क्वालिटी के देंगे जो आम दुकानों में नहीं मिलेगा। इसका मतलब क्वालिटी। आपके शहर में भी कोई ऐसा रेस्टोरेंट होगा जहां पे कीमत बहुत होती है, फिर भी लोग वहीं मरते हैं, because they are not attracting you by reducing the cost, but attracting you by giving something different. उसको कहते हैं डिफरेंशिएशन। कॉस्ट और डिफरेंशिएशन की बात करता हूं तो मुझे लगता है बाबा रामदेव दोनों को फॉलो करते हैं। बाबा रामदेव की पतंजलि जो है उसमें ना कि सिर्फ सस्ता है, पर उनका प्रोडक्ट लोगों से अलग भी है, हर्बल भी है, जो स्वदेशी भी है। यानी कि बाबा ने चौके पे चौका मारा है। बिकॉज बाबा ने क्या किया, लोगों को अट्रैक्ट तो किया सस्ता देके, पर बाबा का जो दंत क्रांति है, केश क्रांति है, बाबा का हौला जूस है, ये सारी जो चीजें बाबा ने जो बनाई है वो बिल्कुल जुदा बनाई है, अलग बनाई, जो बाजार में इतना आसानी से नहीं मिलता। कुछ तो अलग है, लगता है उसमें बिल्कुल केमिकल नहीं है। यानी कि बाबा ने सस्ता भी बेचा, अलग भी बेचा, इसलिए बाबा का दिन दुगना रात चौगुना बिजनेस हो रहा है। मेरा आपसे सवाल है, जब जियो लॉन्च हुआ था शुरुआती में, जियो ने कॉस्ट कम करके लोगों को अट्रैक्ट किया था। वो था कॉस्टिंग कम करके लोगों को अट्रैक्ट करना। डिफरेंशिएशन तो बाद में निर्माण हुआ। सबसे पहले तो बताओ बच्चों क्या किया उन्होंने, बहुत कॉस्ट, इतनी कॉस्ट फोकट में दिया एक साल तक, लोगों को आदत लगाई, उसको बोलते हैं cost. I hope you are understanding. Cost और डिफरेंशिएशन में बताओ बच्चों कहां पे किसका रिसर्च एंड डेवलपमेंट बहुत अच्छा होना जरूरी है जब आप डिफरेंशिएशन करते हो। अगर डिफरेंशिएशन में अगर आपको प्रोडक्ट जुदा करना है, जैसे एग्जांपल में बात करता हूं रेबैन, रेबैन गॉगल सस्ता है इसलिए नहीं, कुछ अलग है इसलिए लोग अट्रैक्ट करते हैं। दोस्तों आपने कभी सुना होगा बीएमडब्ल्यू, फर्रारी, आपने नक्षत्र डायमंड सुना होगा, आपने मर्सिडीज सुना होगा। You are not attracted towards this cars आप इन कार के ऊपर सस्ता इसलिए अट्रैक्ट नहीं होते, आप अट्रैक्टेड हो because उसमें कुछ तो बात है, कुछ खास है, कुछ डिफरेंशिएशन है। तो आप बताओ कॉस्ट और डिफरेंशिएशन में किसका रिसर्च एंड डेवलपमेंट अच्छा होना चाहिए? डिफरेंशिएशन में किसका, मुझे बताओ कॉस्ट और डिफरेंशिएशन में आपको क्वालिटी बहुत अच्छी देना पड़ेगी। डिफरेंशिएशन में कहां पे आपकी क्वालिटी चल सकती है, कुछ भी उन्नीस बीस हो सकती है। कॉस्ट में, कॉस्ट और डिफरेंशिएशन में आप बताओ ये क्वालिटी गेम है, डिफरेंशिएशन ये क्वांटिटी गेम है, ये कॉस्ट है। बताओ एक सवाल, चाइना और मैं एप्पल फोन की बात करता हूं, चाइना फोन कौन सा है? कॉस्ट। और एप्पल फोन कौन सा है? बताओ किसका ब्रांड लॉयल्टी बनता है? डिफरेंस। जब लोगों को अलग देते हो, अच्छा देते हो, वो ब्रांड जो, इसलिए जो बंदा एप्पल फोन यूज करता है वो बाद में भी एप्पल फोन यूज करता है। दोस्तों कॉस्ट कम करके आप लोगों को ब्रांड लॉयल नहीं बना सकते। वो आपको कभी भी चाइना फोन तक ही मैं आखिरी समय तक चाइना फोन यूज करूंगा ऐसा कोई नहीं बोलता, पर आखिरी समय तक आईफोन यूज करूंगा ये हर कोई बोलते हैं। तो बताओ बच्चों कहां पे आप वो करके अट्रैक्ट कर रहे हो? You are attracting people by giving different differentiation. तो इसलिए ब्रांड लॉयल्टी क्या बनेगी? डिफरेंशिएशन। एक बात बताओ, कॉस्ट और डिफरेंशिएशन की मैं बात करता हूं, आपके जैसा प्रोडक्ट बनाना बहुत आसानी से लोग कर सकते हैं कॉस्ट में, सस्ता तो कोई भी ला सकता है, अलग लाना, इसलिए एप्पल फोन जैसा लाना बहुत मुश्किल है किसी के लिए। डिफरेंशिएशन जैसा बनना बहुत मुश्किल हो जाता है। दोस्तों मेरे पास डिफरेंशिएशन का एग्जाम्पल ये भी है, कॉस्ट और डिफरेंशिएशन में आपसे मैं सवाल पूछता हूं, मैकडोनल्ड्स की बात करते हैं तो मैकडोनल्ड्स आप मुझे बताओ, आप सस्ता है इसलिए जाते हैं, अलग है इसलिए आते हैं, या फिर उसमें दोनों भी है? देखो लोग, बहुत सारे लोग मैकडी इसलिए आते हैं because उसमें टेस्ट बहुत अच्छी होती है, ये डिफरेंशिएशन है। और बहुत लोग इसे भी जाते हैं, अगर कॉलेज गोइंग बच्चों को पार्टी देना है तो पाँच सौ रुपये में दस लोग खा सकते हैं, इतना सस्ता भी वो है। इसलिए मतलब मैकडोनल्ड्स जो है रेस्टोरेंट है वो सस्ता भी है और डिफरेंशिएशन भी है। तो दोस्तों अब मैं अगर बात करता हूं, अगर मैं आपसे सवाल पूछता हूं, ध्यान से सुनना, अगर मार्केट प्राइस सेंसिटिव है तो you should go for cost. अगर मार्केट को पैसों की परवाह नहीं है, लोग पैसों को घंटा गिनते नहीं है, गो फॉर डिफरेंशिएशन। इंडिया जैसे कंट्री में कॉस्ट की बहुत मारामारी है, कॉस्ट की बहुत मारामारी है, लोगों के पास पैसों की बहुत कमी है, इसलिए बहुत सारी चीजें इसलिए चलती है because वो सस्ती होती है। अगर मुझे बताओ, मैं आपको इंडिया के एयरलाइंस में कोई भी, चाहे जे-, चाहे आप जेट एयरवेज की बात कर लो, चाहे आप गो एयर की बात कर लो, चाहे स्पाइस जेट की बात करो, इंडिगो की बात करो, मुझे बताओ आपकी भी ऐसी अगर एयरलाइन होगी आप क्या करोगे? सस्ता देके अट्रैक्ट करोगे, अलग दोगे? मान लो यहां से दिल्ली में जो रेट है वो एक फ्लाइट में चार हजार है और दूसरी फ्लाइट में दस हजार है, पर वो आपको बहुत अच्छी सर्विस दे रहे हैं, बहुत अच्छा खाना दे रहे हैं, आपको सोने की जगह दे रहे हैं, हर एक पैसेंजर पे एक एयर होस्टेस सर्विस करने के लिए रखी है।
आप मुझे बताओ, आप चार हजार में उड़ना पसंद करोगे या दस हजार में? अरे हम लोग भारत के लोग हैं, हमें पैसों की परवाह बहुत है। क्या लेट के जाएंगे, क्या सो के जाएंगे? अरे दो घंटे में यहां से दिल्ली आता है। अरे क्या हम तो ऐसा बैठ जाएंगे, हमें तो अगर उन्होंने बोला ना चार हजार के दो हजार लेंगे और तो पायलट के बाजू में बैठ जा, तो मैं पायलट के बाजू में बैठ जाऊंगा। वो बोलेगा एक हजार में मैं हवा में लटक के चल जाऊंगा। अरे हम भारत के लोग हैं, हम कैसा भी बैठ सकते हैं। ट्राई टू अंडरस्टैंड मैं जो कह रहा हूं, आज समझने की बात करें दोस्तों, भारत में अगर आपको एयरलाइन सक्सेसफुल करना है ना, अलग अलग देने की जरूरत नहीं, सस्ता दो, लोगों की एयरलाइन चलती है। इसलिए भारत के सारी एयरलाइन कॉस्ट वाला मॉडल फॉलो करते हैं, डिफरेंशिएशन वाला नहीं। I hope लटक के भी जाएंगे, बिल्कुल सही कह रहे हैं दोस्तों। नैरो और ब्रॉड, अब क्या होना, कॉस्ट और डिफरेंशिएशन तो समझ गया, इसमें एक नैरो है एक ब्रॉड है। आप कहेंगे सर दोनों नाम ऊपर से double copy paste, copy paste हुई कि एक ब्रॉड के लिए कॉस्ट डिफरेंशिएशन है, एक नैरो के लिए। नैरो का दूसरा नाम फोकस भी होता है। सर नैरो का कॉन्सेप्ट क्या है? नैरो यानी कि आपका टारगेट क्राउड बहुत छोटा सा होता है, यानी कि आपका टारगेट क्राउड बहुत ही छोटा सा होता है, उसको कहते हैं नैरो। और आपका मार्केट साइज बहुत बड़ा होता है, यानी कि ब्रॉड। जैसे एग्जांपल दे रहा हूं मैं, अमेजॉन की बात करता हूं, कितने सारे कस्टमर न जाने क्या क्या चीजों को खरीदते हैं, वो ब्रॉड में आता है। जियो फोन न जाने पूरा इंडिया के कितने लोग उसको यूज करते हैं। जब आपका टारगेट क्राउड बहुत बड़ा होता है ना, उसको ब्रॉड कहते हैं। पर आपका टारगेट क्राउड बहुत छोटा सा होता है, उसको नैरो कहते हैं। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं हॉस्पिटल के साथ में। एक हॉस्पिटल जो मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, जिसमें आपको कोई भी बीमा-, बीमारी है, जैसे अपोलो हॉस्पिटल है, जैसे आपके पुणे का पुणे हॉस्पिटल है, उसमें आपको कोई भी बीमारी हो, पेट की हो, सर की हो, आंखों की हो, कुछ भी हो, आपको वहां पे इलाज मिलेगा। पर मान लीजिए एक पुणे में एक आंटी है, संगीता वाघ बोल के, उन्होंने क्या किया, एक तो आंखों का, she is the eye specialist, उसमें भी आई में भी उसे रेटिना चेक करती है। आई के अंदर एक चीज होती है जिसको रेटिना कहते हैं, वो आई में भी सिर्फ रेटिना चेक कर रही है, तो क्या हो गया, वो नैरो हो गई। जब आप क्या कर रहे हो, बहुत सारी चीजें कर सकते हो, पर फिर भी आप एक छोटी सी चीज पे ध्यान दे रहे हो, उसको कहते हैं नैरो। आपने हर चीज का हॉस्पिटल खोल दिया, आपके हॉस्पिटल में हर कोई टाइप का डॉक्टर है, ब्रॉड। सुन के लेना ध्यान से। अगर मान ले सीए बनने के बाद आपके जनरल प्रैक्टिस चालू की, डीटी भी करते, आईडीटी भी करते, स्टॉक ऑडिट भी करते, फॉरेंसिक ऑडिट भी करते, आप दुनिया का चीज करते आप, वो ब्रॉड हो जाए। पर आप बोले नहीं, मैं सिर्फ जीएसटी में प्रैक्टिस करूंगा, वो हो गया नैरो। तो ब्रॉड और नैरो में ही फर्क है। एक ब्रांड है जिसका नाम है, क्या नाम है उस ब्रांड का, अ, उसका नाम है, अरे मैं भूल गया, बहुत अच्छा नाम था उसका। अ, अगर मैं आपसे पूछता हूं ब्रॉड और नैरो में, आप मुझे बताओ अमेजॉन किधर आएगा ब्रॉड में, जियो किधर आएगा ब्रॉड में। एक ब्रांड है इसका नाम है इक्लेयर्स, सॉरी इक्लेयर्स बोला, Clairs, C L A I R S, Clairs. ये ब्रांड सिर्फ लड़कियों का, वो भी है उसमें उनके वो एसेसरीज का, कॉस्मेटिक एंड एसेसरीज, लड़कियों को चमकने के लिए फैशनेबल चीजें होती है या कॉस्मेटिक, सिर्फ लड़कियों के लिए ब्रांड बना है। उसमें लिपस्टिक से लेके डुप्लीकेट बालों तक सब कुछ मिलता है, आपको जो जो चाहिए मिलेगा। यानी कि क्या हुआ, आप सिर्फ लड़कियों पे फोकस कर रहे हैं, वो भी ऐसी लड़कियां जो सजना संवरना चाहती है, ना बूढ़ी आंटियों की जरूरत है ना दादियों के लिए। उसमें उन्होंने एज ग्रुप देखा, अठारह से लेकर तीस तक के लड़कियाँ वहाँ पे जाती है और अपने लिए सामान खरीदती है। ये उन्होंने एक ग्रुप पकड़ा है, यानी कि वो क्या नैरो हो गया। पर अगर मैं यही चीज अगर उसमें जाता हूँ, अ, क्या बोलते हैं हमारा मिंत्रा में, मिंत्रा, मिंत्रा में तो सब मिलता है, अमेजॉन में, फ्लिपकार्ट में सब मिलता है, इसलिए वो ब्रॉड कहलाए जाते हैं।
ब्रॉड सब
I hope आपको समझ रहा है ब्रॉड और नैरो का फर्क क्या है। हम्म, है गाइस कम ऑन। तो मेरा एक सवाल मैं आपसे जवाब पूछ लूँ, ध्यान से देखेंगे, इधर बताओ मुझे, ब्रॉड और नैरो में अगर मैं बात करता हूँ, आप मुझे बताएँ जियो किसमें आएगा? ब्रॉड। और ब्रॉड में कॉस्ट में आएगा, डिफरेंशिएशन में, दोनों में?
दोनों में
आज वो कॉस्ट में नहीं आता, जो पहले आता था वो कॉस्ट था, आज जो कॉस्ट से नहीं कुछ अलग देके अच्छी स्पीड देके लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हैं। चलो तो पतंजलि ब्रॉड है कि नैरो है? पतंजलि तो ब्रॉड है, ब्रॉड कितनी चीजें उसके पास में, जो मांगो वो देता है एफएमसीजी में हो। तो चलो मतलब ब्रॉड है, पर ब्रॉड में आप बताओ पतंजलि कॉस्ट है कि डिफरेंशिएशन है? पतंजलि तो दो, दोनों भी है, सस्ता भी देता है अलग भी देता है। चलो मैं पूछता हूँ आपसे, आप जवाब दीजिए, अमेजॉन क्या है? अमेजॉन ब्रॉड है कि नैरो? ब्रॉड है, पर ब्रॉड में अलग नहीं है। अमेजॉन लोगों को सस्ता देके अट्रैक्ट करता है। कभी आपने देखा है अमेजॉन से आपको कुछ अलग मिला है? फॉर एग्जाम्पल आपने कोई एक चीज मंगवाई, कोई मोबाइल मंगवाया, वो दुकान से भी मोबाइल ही मिलता है और अमेजॉन से भी मोबाइल ही मिलता है, इधर भी एमआई मिलता है उधर भी है। ऐसा नहीं कि अमेजॉन का मोबाइल कुछ अलग आता है। अमेजॉन लोगों को अलग देके नहीं, सस्ता देके अट्रैक्ट करते हैं। ये ब्रॉड आप समझिएगा। और नैरो में क्या करेंगे? नैरो में जैसे एग्जाम्पल, अ, एग्जाम्पल लेते हैं, जो आंटी जो सिर्फ आँखों का रेटिना चेक करती है, उन्होंने फीस रख दी सिर्फ दस रुपए में आ जाओ, कोई भी आ जाओ दस रुपए में, तो कहेंगे कॉस्ट है। पर आंटी कॉस्ट दस रुपए नहीं, वो बारह सौ रुपये लेती है एक जगह पे। आप टेस्ट करने गए वो पहले बाद में पहले बारह सौ रुपये जमा करना पड़ता है। आंटी बोलती है मेरी जो सेवाएँ जो है ना वो सस्ता इसलिए नहीं, मैं दिमाग वाली हूँ, तीस साल से यही काम कर रही हूँ, पटता तो आ जा नहीं तो घर पे जा। डिफ्रेंसिएशन है। बहुत सारे डॉक्टर के नहीं क्या इसलिए नहीं चलता दुकान, बहुत सारे डॉक्टर का धंधा इसलिए नहीं चलता because सस्ता है, लोग मरते हैं because doctor में दिमाग होता है, वो डिफ्रेंसिएशन होता है। समझ आ रहा है? आपके शहर में भी कोई ऐसा डॉक्टर होगा जो स्पेशलिटी होगा, सिर्फ नी का डॉक्टर, वो भी उसके उसमें लाइन लगी होती है और उसमें सस्ता नहीं लेता, बहुत चार्ज करता है, फिर भी लोग मरते हैं। वो कौन सा है? नैरो है, वो सिर्फ नी ढूंढता है। एक पूना में एक डॉक्टर जिसका नाम कुछ तो वाकनकर या कुछ तो है, वो सिर्फ नी रिप्लेसमेंट करता है और कुछ नहीं, सिर्फ नी में नी बदल देता है आपकी। वो आप बूढ़े हो वो नी हटा देगा, दूसरा नहीं हटा, उसको और कुछ नहीं आता, सिर्फ नी आता है, यानी कि वो नैरो है, पर पैसा एक नंबर चार्ज करता है, वो नैरो है, डिफ्रेंसिएशन है। समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ओके फाइन। तो ये क्यों समझाया हमने? माइकल पोर्टर कहता है आप पहले डिसाइड करो आपको ब्रॉड में आना है कि नैरो में, और उसके बाद में ये डिसाइड करो आपको कॉस्ट बनना है कि डिफरेंशिएशन। तो, तो सीए बनने में आप क्या करोगे? ब्रॉड में जाओगे कि नैरो में जाओगे? आप जनरल प्रैक्टिस करोगे या स्पेशलिटी करोगे? सर मैं तो सिर्फ डीटी में काम, सिर्फ डायरेक्ट टैक्स करूँगा, इसका मतलब नैरो में आऊँ। फिर आप सस्ते में अट्रैक्ट करोगे कि अलग देके अट्रैक्ट करोगे? अलग दे। तो इसके आप क्या बोलेंगे? नैरो और डिफरेंशिएशन हो जाओगे आप।
फिर एक बोलेगा नहीं सर मैं डीटी में मैं पूरी प्रैक्टिस करूंगा हर टाइप की क्लाइंट, तो फिर वो ब्रॉड हो जाएगा। हर टाइप की क्लाइंट देने की वो ब्रॉड हो जाएगा। फिर ब्रॉड में वो बोलेगा सर मैं सस्ता तो नहीं दूंगा, इतने साल सीए किया सस्ता कौन करेगा। फिर वो ब्रॉड और डिफरेंशिएशन कहला जाएगा, मैं अलग दूंगा पर पैसे भी चार्ज करूंगा। Okay, I hope you understand this. Okay, ये वाला क्वेश्चन हमारा खत्म हुआ दोस्तों। ये चैप्टर का जो मेन दो हिस्से खत्म हो गए। अब तीसरा लास्ट बच्चा जो इस चैप्टर का बचा है जिसका नाम है माइकल पोर्टर्स फाइव फोर्सेस। क्या बोला मैंने? फाइव फोर्सेस। ये माइकल पोर्टर के फाइव फोर्सेस है। आपको समझ आया मैं क्या बोल रहा हूं, क्या मतलब है इनका? माइकल पोर्टर के फाइव फोर्सेस। जस्ट मिनट ना, एक इंपॉर्टेंट मैसेज करना है मुझे। ओके, माइकल पोर्टर कहता है जब भी आपको किसी धंधे में जाना है ना, पहले कंपटीशन का प्रेशर चेक करना चाहिए। जितना कंपटीशन का प्रेशर ज्यादा होगा उतना वो धंधे में आने का ना आए। धंधे में आने का, आप धंधे में तभी आएंगे जब प्रेशर ऑफ कंपटीशन कम होगा। तो ये माइकल पोर्टर जो है बड़े विज्ञानी है, बहुत ज्ञान है उनके पास में। उनका बोलना कोई भी धंधे में आने से पहले आपने क्या करना चाहिए, वहां का प्रेशर चेक करना चाहिए। अगर वहां का प्रेशर जो है कैसा है, माइकल पोर्टर्स, मैं लिखता हूं फाइव, फाइव फोर्सेस, और ये आ गई इमेजेस के सामने। आप जरा मैं आपको दिखाता हूं माइकल पोर्टर के फाइव फोर्सेस। हाँ, ये ले लो, ये ले लेता हूं, चलो ये थोड़ा सा बड़ा इमेज है। ओके, ध्यान दें, माइकल पोर्टर कहता है, पता है कि एक बार तो मुझे भी ऐसा लगा कि मैं भी एयरलाइन के बिजनेस में आ जाता हूं। वो गनीमत अच्छा हूं, माइकल पोर्टर ने मुझे बोला रुक जा भाई, नहीं तू भी विजय माल्या बन जाएगा, तो मैंने गया नहीं। माइकल पोर्टर की आज तक विजय माल्या को माइकल पोर्टर ने कहा था, विजू तू एयरलाइन के धंधे में मत आ, किंगफिशर चालू मत कर, पर विजू ने सुना नहीं, विजू की लग गई खड़े खड़े। इसलिए दोस्तों माइकल पोर्टर कहता है कि जब भी आपको नए इंडस्ट्री, आपका धंधा कौन सा है, किंगफिशर दारू बनाते हैं ना, दारू बनाओ, अगर आप एयरलाइन में आ रहे हो तो मुझसे पूछो पहले, मैं आपको सलाह दूंगा, अगर आपको अच्छा लगा तभी जाना, वरना मत जाना। तो देखते हैं फाइव फोर्सेस क्या होता है। फाइव फोर्सेस आने की सबसे पहले देखते हैं कि राइवलरी क्या है। राइवलरी यानी कि वहां पे कितने लोग खूंखार कॉम्पिटिटर्स है। एग्जाम्पल बताओ, एयरलाइन के धंधे में अगर मान लो इमेजिन करो एसपी को एयरलाइन यानी एसपीसी को एयरलाइन चालू करना है, एसपीसी को एयरलाइन चालू करना है तो क्या करना पड़ेगा, वो चेक करना चाहिए कि वहां पे एयरलाइन के धंधे में कितने लोग हैं। तो आप जानते हो राइवलरी ज्यादा है कि कम है? एयरलाइन के धंधे में बहुत राइवलरी है। SpiceJet, Go Air, Air India, Tata Vistara, हाँ ये सारी कितनी है, इंडिगो, इतनी सारी एयरलाइन है, इनके ही आपस में बहुत ज्यादा कंपटीशन है, इंटेंस है।
और मैं उसमें एसपी एयरलाइन चालू करूंगा तो आप मुझे बताओ मेरे लिए अच्छी बात है या गंदी बात है? ये मेरे लिए अनफेवरेबल है, बिकॉज जब ऑलरेडी राइवलरी बहुत होती है इंडस्ट्री में, वो पहले आठ दस लोग पहले से झगड़ रहे और मैं एक जाऊंगा तो और बढ़ेगा, इसलिए ऐसे धंधे को मेरे लिए फेवरेबिलिटी नहीं, राइवलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कहते कि मैंने धंधे में आना चाहिए कि नहीं चाहिए, मैंने धंधे में आना क्योंकि इस धंधे में राइवलरी, बताओ जितनी राइवलरी ज्यादा होगी कंपटीशन का प्रेशर ज्यादा होगा या कम होगा? ज्यादा होगा। आई थिंक ये फर्स्ट पॉइंट आपका क्लियर है। Everybody got it? Everybody got it? Come on hey guys, समझा नहीं समझा? ओके फाइन, ओके आगे बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे दोस्तों, बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर। बताओ एयरलाइन के धंधे में सप्लायर कितने हैं? आप जानते होंगे वर्ल्ड वाइड केवल एयरलाइन के दो ही सप्लायर हैं, एक है एयरबस और एक है बोइंग। पूरे वर्ल्ड में एयरक्राफ्ट बनाने वाले सिर्फ दो ही लोग हैं। आप सोचो बोइंग कंपनी बनाती है एयरक्राफ्ट और एक है एयरबस। आप सोचो हम लोग जब एयरलाइन बनाएंगे तो क्या होगा? हम लोग जब एयरलाइन के धंधे में आएंगे तो हम बोलेंगे ए बोइंग मुझे एयरलाइन चाहिए, ए कौन सा एयरबस मुझे चाहिए। मुझे बताओ पूरे वर्ल्ड को एयरलाइन चाहिए और वो सिर्फ दो ही मैन्युफैक्चरर है, तो उनकी चलेगी या एसपी एयरलाइन की चलेगी? उनकी चलेगी ना। वो बोलेगा ए एसपी एयरलाइन चल, मैं बोलूंगा मेरे, मेरी बार्गेनिंग, ए ये रेट मैं दे रहा तेरे को पटता तो ले, नहीं तो यहां से कट ले, बिकॉज ये मेरा रेट है, बिकॉज तू नहीं तो कोई और सी, मेरे पास पचास लोग हैं बायर। तो सोचो बच्चों मेरी चलने वाली नहीं है। क्यों नहीं चलेगी? बिकॉज सप्लायर केवल दो ही है। तो इसलिए बच्चों ये अच्छी बात है, ये गंदी बात है मेरे लिए, ये गंदी बात है। तो दोस्तों अभी तक दो बातें गंदी हो गई, कौन सी कौन सी? राइवलरी बहुत ज्यादा है, प्रॉफिट बचेगा नहीं बिकॉज बहुत कॉम्पिटिशन हो जाएगी। सप्लायर बहुत महंगा एयरक्राफ्ट देगा, ये भी अच्छी बात नहीं है। तो इसलिए माइकल पोर्टर दोनों बातों से संतुष्ट नहीं। माइकल पोर्टर बोलता है दोनों के दोनों आपके लिए अनफेवरेबल है। चलो तीन बातें और देखते हैं। थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंस, ये कम से कम हमारे लिए फेवरेबल बात है। पता बच्चों एयरलाइन के धंधे में लोग ज्यादा नहीं आते क्या? नहीं आते, नहीं आते भाई। एयरलाइन के धंधे एक तो पहले लाइसेंस मिलते नहीं है और बहुत ही उसके रेगुलेशंस है, बहुत पैसा लगता है, कैपिटल इंटेंस बिजनेस है। तो बताओ बच्चों एसपी एयरलाइन के लिए अच्छी बात है या गंदी बात है? बहुत अच्छी बात है, बिकॉज हर रोज नया नया बंदा नहीं आएगा। पर आप देखते हो आजकल मोबाइल बेचने वाले की दुकानें बहुत लगती है। आपने आपके शहर में देखा होगा पहले एक दुकान थी जहां पे मोबाइल बिकते थे, अब हर गली में नुक्कड़ में मोबाइल की दुकान है। तो जिस इंडस्ट्री में बहुत नए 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 लोग हर रोज पैदा होते हैं ना, वहां पे बहुत कंपटीशन हो जाती है। तो ये बात कह रहा है, अगर माइकल पोर्टर का सुने तो एयरलाइन के धंधे में जाने से पहले जब मैं थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंस देखता हूं तो मुझे सुकून लगता है, अच्छा लगता है कि यार नए नए लोग कमाएंगे, मतलब कंपटीशन बहुत ज्यादा नहीं बढ़ेगी। ये पॉइंट मेरे लिए फेवरेबल है। अब बताओ, अभी बताओ तीन में से कितने पॉइंट फेवरेबल हो गए? दो बातें मेरे लिए अनफेवरेबल है और एक बातें मेरे लिए फेवरेबल है। ये पॉइंट कहता है हाँ चलो ठीक है, आपके लिए अच्छा है, आप जा सकते हो। बताओ बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर, आप जैसे लोग जब एयरलाइन से टिकट परचेस करेंगे किससे करेंगे? स्पाइस जेट से, जेट एयरवेज से, गो एयर से, आप मान लीजिए एयर इंडिया से, इंडिगो से, न जाने किससे करोगे, विस्तारा से करोगे। आप मुझे बताओ आप जैसे बायर की चलेगी?
या एसपी एयरलाइन की चलेगी? बायर की। क्यों मालूम है? बायर के पास में जब वो मेक माई ट्रिप पे जाएगा ना, दस टाइप की कंपनी की एयरलाइन दिखेगी। अगर उसको यहाँ से बंबई या ऐसे दिल्ली उड़ना है तो उसको दस, दस एयरलाइन दिखती है। तो बताओ वो किससे परचेस करेगा? जहां पे सस्ता है। तो बताओ एसपी एयरलाइन की चलेगी या कस्टमर की चलेगी? एसपी एयरलाइन की चलेगी कस्टमर की चलेगी? एसपी एयरलाइन की बिल्कुल नहीं चलेगी, कस्टमर की, because customer का बार्गेनिंग पावर ज्यादा है। तो बताओ बच्चों, हमारे लिए कंपटीशन इंटेंसिव हो जाएगी नहीं हो जाएगी? इसका मतलब ये पॉइंट फेवरेबल नहीं, अनफेवरेबल है। इसकी वजह से कंपटीशन का प्रेशर बहुत बढ़ेगा, because buyer हमेशा उसी से बाय करेगा जिसकी कॉस्ट कम है। तो चार में से कितने पॉइंट फेवरेबल हो गए? एक ही पॉइंट कह रहा है कि तुमने एयरलाइंस लेके धंधे में, तीन पॉइंट कह रहे हैं कि एसपीसी तुम एजुकेशन में हो, एजुकेशन ही करो, एयरलाइन के धंधे में मत आना, तुम्हारे तो यहां वाट लग जाएगी, तुम भी विजय माल्या बन जाओगे। चौथा लास्ट पॉइंट सब्सटीट्यूट। मुझे बताओ ये पॉइंट के लिए क्या है? देखो बच्चों, एयरलाइन की सब्सटीट्यूट बहुत है। कोई इंसान यहां से दिल्ली जाना है तो ट्रेन से भी जा सकता है, बाइक से जा सकता है, कार से जा सकता है, कुछ कुछ जगह पे तो बोट से भी जा सकता है, पानी से। तो आपको नहीं लगता बस दोस्तों कि एयरलाइन से, अगर एयरलाइन ने, जैसे एग्जांपल मैं आपको यहां से गोवा जाना था, अब उस दिन में जाना था मुझे गोवा, उसने चौदह हजार की टिकट बताई, चौदह, हमने क्या किया होगा तीन दोस्तों ने, हमने ऐसे कार निकाली। इसका मतलब क्या है कि बच्चों, अगर ये पॉइंट है ना, अगर एयरलाइन के धंधे को ऐसा नहीं कि एयरलाइन कुछ भी बोलेगा लोग कुछ भी देंगे, इंडिया में लोग बोलेंगे बहुत महंगा है चल ट्रेन से बुला उसको, यानी कि इसका सब्स्टिट्यूट है ना। ऐसा नहीं कि एयरलाइन से नहीं उड़ेंगे तो पहुंचेंगे नहीं। मैं डोमेस्टिक की बात कर रहा हूं, इंटरनेशनल की बात। डोमेस्टिक में तो आपके पास में ऑप्शन है बहुत सारे, आप गाड़ी से, आजकल रास्ते भी अच्छे बने, गाड़ी से जा सकते हो, ट्रेन से जा सकते हो, राइट। तो इसका मतलब हम अगर बहुत मस्ती में आना तो लोग गाड़ी से निकल जाएंगे, हम बहुत मस्ती में तो लोग ट्रेन से निकल जाएंगे। हमारे लिए अच्छी बात क्या गंदी बात है? ये हमारे लिए गंदी बात है। मैं हमारे लिए मतलब किसके पॉइंट ऑफ व्यू से? एसपीसी को अगर एयरलाइन डालना है तो मेरे लिए अच्छी बात नहीं, लोग मेरे उसे लोग आड़ा नहीं है, लोग बोलेंगे तू बहुत मस्ती में, एक काम कर तेरी एयरलाइन में तू अकेला उड़ ले, मैं तो जा रहा ट्रेन से। तो बता पांच में से कितनी बातें फेवरेबल है? एक बात, और चार बातें कितनी हो गई अनफेवरेबल। यानी कि सारी बातों को देखते हुए लगता है कि मैंने इज्जत से एजुकेशन के धंधे में रहना चाहिए, एसपीसी क्लासेस जिंदाबाद, मैंने एयरलाइन के धंधे में नहीं आना चाहिए, और इसलिए मैं आज तक एयरलाइन के धंधे में नहीं आया। समझ में आया? तो तब पांच में से कितने पॉइंट मेरे फेवरेबल है? एक, और चार बातें फेवरेबल। तो एसपीसी एयरलाइन स्टार्ट नहीं होना चाहिए। माइकल पोर्टर का यही मतलब होता है कि जब भी आप नए धंधे में आते हो आपने फाइव फोर्सेस चेक करना चाहिए। इसका मेमोरी टेक्निक मैंने बनाया है, पोर्टर बाबा की रेस, पोर्टर बाबा की रेस, पोर्टर बाबा की रेस, रेस यानी कि आर ई डबल एस। क्या बोला मैंने? पोर्टर बाबा की रेस, बाबा यानी कि buyers bargaining power. R for rival, E for entrance, S for substitute, S for supplier. हे हे हो हो।
ओके वन सेकंड गाइस, चलो बोलो, हाँ बोलो, वापस से बोलो। पोर्टर बाबा की रेस, पोर्टर बाबा की रेस, रेस माने कि आर ए डबल एस, बाबा यानी कि बायर्स बार्गेनिंग पावर एयरलाइन के धंधे में ज्यादा ही कम है, ज्यादा है, इसलिए ये अनफेवरेबल है। आर फॉर राइवलरी, राइवलरी बहुत है इसलिए प्रेशर बहुत ज्यादा है, इसलिए ये पॉइंट कहता है धंधे में आने का नहीं। ई फॉर न्यू एंट्रेंट्स, नए नए एंट्रेंट्स इस धंधे में बहुत कम आ रहे हैं, इसलिए प्रेशर बहुत कम है, ये पॉइंट कम से कम फेवरेबल है। एस फॉर सब्स्टिट्यूट, एयरलाइन के बहुत सब्स्टिट्यूट है, इसलिए ये पॉइंट हमारे लिए फेवरेबल नहीं है। और एस फॉर सप्लायर, एयरलाइन के धंधे में सिर्फ दो ही सप्लायर है, इसलिए मेरे लिए वो अच्छी बात, इसलिए ये, ये धंधा कहता है कि मैंने इस धंधे में आना। माइकल पोर्टर को कब यूज करना चाहिए, धंधे स्टार्ट करने के बाद या पहले? पहले। अगर इसका नहीं सुन के अगर डायरेक्टली हमने धंधा स्टार्ट कर दिया ना, तो बाद में मालूम चलेगा आपने हजारों करोड़ का नुकसान कर दिया। इसलिए दोस्तों माइकल पोर्टर के बाबा की रेस आपको एक बार बोलो फिर से एक बार, पोर्टर बाबा के, पोर्टर बाबा के बाबा, buyers bargaining power, R for rival, E for entrance, S for supplier, S for substitute. इसी तरह से दोस्तों ये चैप्टर हमारा खत्म हो गया। ये देखो आपने ये याद कर लिया। बताना बच्चों माइकल पोर्टर के हिसाब से कितने वो डायग्राम याद करो, एक तो ब्रॉड होगा एक तो नैरो होगा, और ब्रॉड और नैरो में कौन सा होगा? कॉस्ट डिफरेंशिएशन, कॉस्ट डिफरेंशिएशन। याद रखना, इसको बोलते हैं माइकल पोर्टर की जेनरिक स्ट्रेटेजी। एक सवाल पूछूं, ये पोर्टर की स्ट्रेटेजी में जब होती है जेनरिक स्ट्रेटेजी, ये चारों के चारों एक साथ यूज होगी? आपको सेलेक्ट करना था ब्रॉड में जाना है कि नैरो में, उसमें भी कॉस्ट में जाना है कि डिफरेंशिएशन। और ये बेस्ट कॉस्ट में बताओ, कॉस्ट कम करने के दो तरीके कौन से? एक तो डायरेक्ट डिस्काउंट ही दे दो और दूसरा डिस्काउंट मत दो,
उसमें ये ज़्यादा
उसकी ज्यादा क्वांटिटी दे दो या ज्यादा फीचर्स दे दो। इसी के साथ बच्चों ये चैप्टर अगर कोई पूछेगा इसमें कितने बच्चे, तो इसमें तीन बच्चे होते हैं। कौन से कौन से बताओ?
Porter's five forces,
एक है पोर्टर्स, क्या पोर्टर्स?
five forces,
फाइव फोर्सेस जो हमने अभी देखे। एक ही पोर्टर की जेनरिक स्ट्रेटेजीज और एक है बेस्ट कॉस्ट।
best
यही है आपका पूरा चैप्टर नंबर पांच। इस चैप्टर का नाम माइकल पोर्टर भी रखा तो चलेगा, बिकॉज ये भी माइकल पोर्टर है, ये भी माइकल पोर्टर है, ये तो सिर्फ बेस्ट कॉस्ट है। ओके गाइस, आई होप ये चैप्टर नंबर फाइव आपका खत्म है। आपका होमवर्क जो है दोस्तों, आपका होमवर्क जो है वो इतना इंपॉर्टेंट है आज कि आपने चैप्टर फाइव को पूरी तरह से पढ़ लेना चाहिए। I would expect you to read. इसके बाद में चैप्टर फाइव को पढ़ना आपके लिए बहुत ही आसान साबित होगा। It will be very easier for you to read chapter number five. Chapter five को भी एग्जामिनेशन में कभी-कभी छह तो कभी आठ मार्क के लिए ऐसे पूछता है। तो guys make sure you guys are reading chapter number five, पूरा डिटेल में आपको पढ़ना होगा।
Okay guys, thank you so much. अगर आपको रॉक्स लेना है तो आप वेबसाइट पे जाके रॉक्स की किताबों को ऑर्डर कर सकते हैं, और नहीं करना तो आप अपनी किताबों से पढ़ सकते हैं। अगर आपको लगता है ऐसे ही कंसाइज फॉर्मेट में पढ़ना है जैसे कि यहाँ दिया हुआ है, जहां पे उतना ही लिखा हुआ है जितना की जरूरत है, ताकि आप बार-बार रिवाइज कर सको, तो ये वेबसाइट पर उपलब्ध है। बाकी तो आप अपनी बुक से पढ़ना तो पढ़ सकते हैं। Thank you so much guys, take care. कल मिलेंगे इकोनॉमिक्स के साथ में एक कुछ 8 बजे के आसपास। Thank you guys, take care, bye bye, good night. फिर मिलेंगे कल।
T से entry T entrance R P S S substitute
Substitute
वो एंट्री था वो तो खाली एंट्री एंट्री था मतलब खाली एंट्री हुआ ना सेम ही।
entrance that वो वर्ड आएगा।
Thank you guys, thank you so much, take care, bye bye, good night. मैंने इस पूरे लेक्चर में सारी बातें क्लियरली डिफाइन की है। कभी आपको लगा कि कुछ चीजों के बारे में आपको और समझना है, इस पूरे लेक्चर को वापस देखना, आपको सारी चीजें और एक बार रिवाइज हो जाएगी। Okay, thank you so much, take care, God bless you guys, take care, bye bye.